हेलो गाइस, कैसे हो यार? आई होप कि सब ठीक ठाक हो गए। तो यार आज का ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ anxiety में जो Trimmer होता है उसके बारे में। और ये एक तरह का नहीं होता, anxiety में फिंगर Trimmer होता है, hand trimmer होता है, लेग Trimmer होता है और यहाँ तक कि हेड Trimmer भी होता है। मैंने आज तक जितने वीडियो बनाए हैं, तो अगर आप उसका कमेंट चेक करते हो तो उसमें आपने भी देखा होगा बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि क्या भाई तुम्हें भी ये प्रॉब्लम थी, क्या तुम्हें भी Trimmer वाली प्रॉब्लम थी anxiety में? तो इसका सीधा सा आंसर है हाँ। लेकिन सबसे पहले ये थोड़ा स्टोरी फनी है, मैं आपको बताता हूँ अभी अच्छे से, और साथ में मैं आपको बताऊंगा कि इसको मैंने ठीक कैसे किया और आखिर ये होता क्यों है, है ना। बहुत सारे लोग ना इसके चक्कर में पूरे दिन पागल हुए फिरते हैं। मेरी स्टोरी सुनो, ये बहुत फनी है और मैं गारंटी बोल सकता हूँ कि अगर आपको ये anxiety है तो आप में से कम से कम अगर सौ लोगों को ये प्रॉब्लम है तो दस लोगों ने ऐसा ज़रूर किया होगा। तो यार अभी प्रॉब्लम क्या थी मैं आपको बताता हूँ कि जब भी मुझे स्टार्ट हुई थी, ये स्टार्ट हुई थी कब, जब anxiety हुई थी तो उस टाइम जब पैनिक अटैक आते थे मेरे को, आ, मेरे को दो तीन बार पैनिक अटैक आए हैं, उससे ज़्यादा नहीं आए हैं मेरे को। तो उसके बाद क्या हुआ था कि मेरे ना ऐसे हल्का हल्का फिंगर Trimmer होना स्टार्ट हुआ था। मैंने एक दिन नोटिस किया, मैं मेरा यार ऐसे हाथ कांप रहा है। तो मैंने क्या किया, मैं गया यूट्यूब पे और मैंने सर्च किया कि यार आखिर ऐसा होता क्यों है, और फिर हुई असली स्टोरी स्टार्ट। यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे वीडियोस दिखे मुझे जहाँ पे ये बताया जाता है कि अगर आपको Trimmer का प्रॉब्लम हो रहा है तो हो सकता है आपको पार्किंसन हो, है ना। और इस चक्कर में मैंने एनसीवी करवाया, ईएमजी करवाया। ये तो टेस्ट होते हैं जो कि नर्व्स के टेस्ट होते हैं, और इस चक्कर में मैंने ये टेस्ट करवा दिया, चौदह पंद्रह हज़ार रुपये मैंने खर्च किए खुद के। बट आखिर क्या हुआ, निकला कुछ नहीं। बेसिकली ये होता क्यों है और ऐसी प्रॉब्लम आपको anxiety में आती क्यों है, इसको थोड़ा समझो। आप इस चीज़ को anxiety में ही नोटिस करते हो, लेकिन आप याद करो जब आप बिल्कुल ठीक थे, लेकिन आपने कभी ऐसे इंसान को ज़रूर देखा होगा जिसको ये प्रॉब्लम होती है कि उसको अगर थोड़ा सा भी गुस्सा आता है ना तो उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं, उसकी बॉडी कांपने लगती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? जब भी हम लोग गुस्सा करते हैं हमारी बॉडी में ना सडनली ब्लड फ्लो जो होता है वो बहुत फास्ट होता है, और इसके वजह से बहुत ज़्यादा जब हम लोग हाइपर हो जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा जब गुस्सा करते हैं, तो वो ब्लड फ्लो और ज़्यादा फास्ट होता है। और वैसे में अगर आप किसी एक जगह पे रुके हुए हो तो हमारी बॉडी रेस्टलेस होती है और इसी के वजह से हमारे हाथ पैर कांपते हैं।
लेकिन ये चीज़ ना हम लोग anxiety में नोटिस नहीं करते हैं, क्योंकि anxiety में सभी चीज़ को हम लोग ना एक निगेटिव वे में लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर anxiety में यही प्रॉब्लम अपने साथ होती है तो वहाँ पे हम लोग ये नहीं देखते कि यहाँ पे हम लोग पैनिक हो रहे हैं। पैनिक होने की वजह से क्या हो रहा है, हमारे बॉडी में ब्लड फ्लो फास्ट हो रहा है और उसके वजह से हमें ये प्रॉब्लम हो रही है। यहाँ पे हम तुरंत जाते हैं गूगल पे, तुरंत जाते हैं यूट्यूब पे और ये सर्च करना स्टार्ट करते हैं कि ये किस प्रॉब्लम की वजह से मुझे हो रही है, और वहाँ पे फिर ये सारे वीडियोस आने स्टार्ट होते हैं, जिसको देख के हम लोग और पैनिक होते हैं और ये सिम्टम्स और ज़्यादा बढ़ता है। तो यार अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है तो इसका सीधा सा एक ही उपाय है कि आप सभी चीज़ों को गूगलिंग करना बंद करो। अगर आप सभी चीज़ों को गूगलिंग करना बंद करते हो ना, तो ये जो आपकी प्रॉब्लम है ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगी, मतलब कम हो जाएगी। और आप समझो कि ऐसे यूट्यूब या फिर गूगल पे सर्च करने से आपको किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला है। अगर आप सही वे में किसी चीज़ को यूज़ करते हो तो वो आपको हेल्प कर सकती है, बट अगर आप किसी भी चीज़ को अगर गलत वे में यूज़ करोगे तो वो आपको बस नुकसान ही पहुंचाएगी। जितना देर आप अपने सिम्टम्स को गूगलिंग करने पे ध्यान देते हो, अगर उतना देर आप टाइम दो अपने आप को मतलब इससे रिकवर करने में, anxiety से रिकवर करने में, और अपने सिम्टम्स से काम करो, तो ये प्रॉब्लम आपकी पूरी तरीके से कुछ दिन में ख़त्म हो जाएगी। तो मैं आपको यही बोलूँगा इस वीडियो में कि सबसे पहले आप ना अपना anxiety मैनेज करने पे ध्यान दो। जैसे ही आपकी anxiety कम होती है और इसको आप सही से एक बार मैनेज कर लेते हो, ये चीज़ें हंड्रेड परसेंट अपने आप ख़त्म हो जाएगी और आपको ना ही ज़रूरत होगी किसी गूगल करने की किसी भी टॉपिक पे या फिर यूट्यूब पे उस वीडियो को देखने की। तो यार अगर आप ये गलती करते आ रहे हो तो इसको बंद करो और अपने anxiety पे काम करो। तो यार आज के वीडियो के लिए इतना ही। चलो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए ये आप इस वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर।